Hello students, well today we are starting with Acapulco. ये जो है एक जगह का नाम है और इसके राइटर हैं हबीब सलोम। ये एक ट्रैवल राइटिंग है। ट्रैवल राइटिंग बेसिकली राइटिंग का वो जॉनरा होता है जिसमें कि कोई जो है अपने ट्रैवल एक्सपीरियंसेस को लिखता है, अपनी यात्रा के अनुभवों को लिखता है। तो चलिए हम लोग जो है हबीब सलोम के इस ट्रैवल राइटिंग को पढ़ते हैं और उसके साथ हम भी इस जगह का आनंद लेते हैं। A few kilometers past Acapulco airport, the beach at Barra Vieja looked deserted. Acapulco airport से कुछ किलोमीटर आगे जाके बारा विएखा का बीच जो था वो काफ़ी सुना सुना दिख रहा था, काफ़ी खाली दिख रहा था। डेजर्टेड का मतलब जहाँ पर लोग ना हो, बिल्कुल खाली हो जो जगह। Wading through a few feet of water, we climbed aboard a tourist boat. तो कुछ फीट पानी में जो है चलते हुए, वेडिंग जानते हैं ना, पानी में जब पैर ऊपर कर करके चलते हैं, that kind of walk is called wading. तो कुछ फीट पानी में जो है चलते हुए हम लोग जो है टूरिस्ट बोट पर चढ़े। Moored on the sands and began our sail up the lagoon, जो कि बालू में ऐसे ही जो है फंसा के रखा गया था। मूअर का मतलब होता है किसी बोट या शिप को जो है नॉर्मली किसी केबल या रोप के सहारे जो है किनारे में बांध देते हैं या एंकर में जब बांध के उसे रोके रखते हैं तो उसे कहते हैं मूअर, राइट। यहाँ पर जो है किसी एंकर का यूज नहीं किया गया है, केबल का यूज नहीं किया गया है, बस सैंड में ही जो है बोट को फंसा के रखा गया था। तो उस पर ये टूरिस्ट वगैरह जो है वो चढ़ते हैं और अब जो है ये लोग लगून की तरफ जो है वहां से चल देते हैं। Sailed up the lagoon. As we started to move, I looked back. जब हम लोगों ने चलना शुरू किया मैंने पीछे देखा। Steering the boat was a girl that looked like a 15 years old. Boat को कौन चला रही है? तो बोट को चला रही जो है वो एक लड़की थी जो कि 15 साल की दिख रही थी। Would she be able to save us if we had a mishap and I am unable to swim? क्या वो हमें बचाने में सक्षम होगी अगर हमारा कोई हादसा हो जाए और मैं तैर ना पाऊं? I thought to myself as we moved through the murky waters. मैंने खुद ही मन ही मन सोचा जबकि हम लोग उस थोड़े से गंदे हलचल वाले पानी से होकर जो है हम लोग मूव कर रहे थे।
तो यहाँ पर जो है जो हमारा नैरेटर है उसे क्यों डर लग रहा है? उसे ये डर लग रहा है कि भाई ये सिर्फ 15 साल की बच्ची जो है वो बोट को चला रही है, अगर कोई एक्सीडेंट होगा तो क्या वो हमें बचा पाएगी अगर मैं खुद तैर ना पाऊँ तो? अच्छा चलिए, तो जर्नी की शुरुआत हो गई। The lagoon was edged on both sides by dense greenery. जब ये लोग लगून में आगे की तरफ बढ़ रहे हैं तो लगून के दोनों तरफ जो है बहुत ही घना जो है पेड़ पौधों का जो है ग्रीनरी मौजूद है। डेंस ग्रीनरी मतलब कि पेड़ पौधे जो है वो काफ़ी घने हैं। डोमिनेटेड बाय मैजेस्टिक पाम्स, और इस डेंस ग्रीनरी में जो है क्या है, ये बड़े बड़े जो है मैजेस्टिक पाम ट्रीज जो हैं वो इस पूरे लैंडस्केप को डोमिनेट कर रहे हैं, यानी कि वो प्रमुखता से जो है दिख रहे हैं इस लैंडस्केप में। Storks, herons and other exotic birds were resting on the branches of mangroves and shrubs. Storks, heron और दूसरे जो बिल्कुल एग्जॉटिक बर्ड्स हैं, सब जगह नहीं दिखने वाले बर्ड्स हैं, वो सब जो है मैनग्रोव्स और श्रब्स के डालियों पर जो है आराम कर रहे हैं, सॉरी आराम कर रहे थे, राइट। मैनग्रोव आपको पता ही होगा, जहाँ पर कि सॉल्टी वाटर वगैरह के किनारे में जो है स्वीट सॉल्टी वाटर वाला जो एरिया होता है वहाँ पर ये पौधे जो है वो पैदा होते हैं, है ना, जो कि पानी के नीचे भी इनका रूट होता है और पानी के ऊपर भी इनका रूट होता है। हमारे सुंदरबन के बारे में आपने सुना होगा ना, that's also mangrove forest. तो इन मैनग्रोव्स और श्रब्स के ब्रांचेज पर जो है ये स्टॉर्क्स, हेरॉन्स और दूसरे जो है ऐसे ही दुर्लभ पक्षी सब जो है वो रेस्ट कर रहे हैं। Pelicans were swimming in the calm waters around our boat. Pelicans जो थे, पेलिकन भी एक वाटर बर्ड है, पता है ना, तो पेलिकन्स जो थे वो भी उस हमारे आसपास, हमारे बोट के आसपास जो है वो तैर रहे थे शांत पानी में। काम वाटर्स का मतलब हुआ पानी जो बिल्कुल शांत हो, जिसमें कि हलचल ज्यादा ना हो। Everyone seemed to be enjoying the ecological ambience. सब जो है वो उस इकोलॉजिकल एम्बियंस को जो है एंजॉय कर रहा था, ये लग रहा था कि सब जो है उसको एंजॉय कर रहे हैं, राइट। एम्बियंस का मतलब क्या होता है? Would you like to make a guess? Well, basically ecology तो आप लोग जानते हो ना, पेड़ पौधे पानी हवा सब मिलके एक जगह की इकोलॉजी बनाते हैं, राइट। और वहाँ पर उस इकोलॉजी का जो एटमॉस्फेयर है या फिर उस इकोसिस्टम का जो एटमॉस्फेयर है उसे क्या कहेंगे हम? इकोलॉजिकल एम्बियंस, यानी कि उस पूरे जगह का जो ओवरऑल माहौल है, है ना। तो सब जो है ऐसा लगता है कि उस इकोलॉजिकल एम्बियंस को एंजॉय कर रहे हैं।
A rustic scene waiting for an artist's brush. Rustic scene का मतलब क्या होता है? रस्टिक का मतलब होता है जो कि रिफाइंड ना हो, है ना। कंट्री साइड, देहात का जो होता है उसके लिए भी रस्टिक का यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पर रस्टिक का मतलब हुआ जो बिल्कुल जो है रिफाइंड ना हो, जो बिल्कुल अपने नेचुरल कंडीशन में हो। तो ऐसा लग रहा था जैसे कि एक बहुत ही रस्टिक सीन है, जैसे कि एक आर्टिस्ट के ब्रश की ज़रूरत है जो कि इसको उतार सके कैनवास पर, जो इसे पेंट कर सके। As we admired the lush vegetation and the diversity of birds, especially the storks resting on the branches, narrator जो है वो आगे बताता है कि जैसे हम लोग जो है उस बहुत ही हरे भरे पेड़ पौधे और पक्षियों की विविधता को एडमायर कर रहे थे, खास करके स्टॉर्क्स जो कि टहनियों पर आराम कर रहे थे। The voice of our guide rang out, हमारे गाइड की आवाज़ जो है वो गूंज उठी। These birds you see are storks, you know. ये जो पक्षी आप देख रहे हैं ये स्टॉर्क्स हैं, हमारे यहाँ इसको सारस कहते हैं। You know, आपको पता है, I mean birds that bring babies, पक्षी जो कि बच्चों को लेकर आते हैं। अब आपको ये कहानी नहीं पता है, कई जगह बच्चों को ये बताया जाता है कुछ जगहों पर कि बच्चे कैसे आते हैं, तो उनको ये बताया जाता है कि ये स्टॉर्क जो है ना वो बच्चे लेके आता है और हमारे यहाँ छोड़ के चला जाता है। तो ये जो गाइड है वो भी वही कहानी बता रही है, I mean birds. Everyone snickered as they watched the white birds. सब जो है वो मुंह झाँप के जो है हंस रहे हैं मजाक उड़ाने के सेंस में, जबकि वो उस वाइट बर्ड्स को जो है वो देख रहे हैं। The basis of children's fanciful little tale, ये जो है बच्चों को जो सुनाई जाती है कहानी, वही वो कहानी जो है ये गाइड भी जो है वो सुना रही है। क्या आप गेस कर सकते हैं कि गाइड ये कहानी क्यों सुना रही है, या फिर क्यों वो स्टॉर्क को ऐसा डिस्क्राइब कर रही है कि bird that bring the children? क्योंकि बचपन में उसने भी तो यही कहानी सुनी होगी और वो खुद भी बच्ची है, इसलिए वो अभी भी यही बिलीव करती है, राइट, कि स्टॉर्क्स जो हैं these are the birds that bring babies, और इसलिए वो जो है अपने गेस्ट्स को भी जो है, टूरिस्ट्स को भी जो है वही कहानी सुना रही है। और टूरिस्ट जो है वो चूंकि समझते हैं कि ये तो बस कहानी है बच्चों की, रियल नहीं है, इसलिए वो लोग जो है हंस रहे होते हैं मजाक में। Flamingos sunned themselves on the edge of the lagoon. Flamingos birds जो है वो जो है धूप जो है खुद को लगा रहे थे लगून के किनारे पर।
While we leisurely made our way past fishermen trying their luck. जबकि हम लोग जो है आराम आराम से जो है उन मछुआरों के बगल से गुजरे जो कि अपनी किस्मत आजमा रहे थे। किस चीज के लिए अपनी किस्मत आजमा रहे होंगे वो, गेस करिएगा। Of course they were trying their luck in terms of catching fishes. So well, they are moving slowly while the fishermen are trying their luck, right? In the shallow part of the lagoon, the operator shut off the motor. Lagoon का जो शैलो वाला हिस्सा था, यानी कि जहाँ पर पानी की गहराई, जहाँ पर गहराई काफ़ी कम थी, वहाँ पर ऑपरेटर ने जो है मोटर को ऑफ कर दिया। And jumped into the murky waters and began to gently push the boat further into the rivulet while cool breezes. और वो जो है उन मतलब कि मिट्टी मिट्टी मिला हुआ जो पानी होता है ना, जो अनक्लियर वाटर होता है, उसे कहते हैं मर्की वाटर्स, राइट। तो वो जो है उन मर्की वाटर में जो है वो कूद गई, राइट। और फिर जो है वो धीरे धीरे जो है बोट को जो है उस रिव्यूलेट में, रिव्यूलेट मतलब होता है पानी की एक छोटी सी धारा जो है, स्ट्रीम, उसे रिव्यूलेट कहते हैं। तो वो जो है बोट को जो है फिर रिव्यूलेट की तरफ जो है पुश करने लगे, जबकि कूल ब्रीजेज जो थे वो हमारे फेसेस और बॉडीज को सूद कर रहे थे, यानी कि आराम दे रहे थे, राहत दे रहे थे। कूल ब्रीजेज का मतलब समझे कि नहीं, ठंडी हवा। After about 10 minutes she stopped and scooped a large lump of black mud from the bottom of the lagoon. लगभग 10 मिनट के बाद जो है वो रुक गई और उसने जो है हाथों से जो है एक बड़ा जो है काले कीचड़ का जो है लंप जो है वो हाथ से स्कूप करके उठाया। और कहाँ से स्कूप किया? लगून के नीचे से, लगून के बॉटम से। तो यानी कि 10 मिनट तक पहले तो वो बोट को जो है रिव्यूलेट की तरफ जो है पुश करती है, जबकि जो टूरिस्ट हैं वो ठंडी ठंडी हवा का जो है आनंद ले रहे हैं। और फिर 10 मिनट के बाद जो है वो रुक गई और उसने जो है ढेर सारे ब्लैक मड का लंप जो है वो स्कूप करके उठाया लगून के बॉटम से। And rolled it into a ball, और इसे जो है एक बॉल के रूप में जो है गोल गोल करके उसने शेप दे दिया। स्माइलिंग she called out, मुस्कुराते हुए उसने आवाज दी।
Who wants a mud mask? किसको किसको मड मास्क चाहिए? मड मास्क क्या होता है? तो कीचड़ को चेहरे पर लगा के सूखने के लिए जब छोड़ते हैं तो उसे कहते हैं mud mask. It's a much better beauty treatment than you will get in any spa. Normally जो है लोग इस तरह के स्किन ट्रीटमेंट के लिए स्पा वगैरह में जाते हैं, है ना। तो वो कहती है, गाइड जो है वो कहती है कि ये जो है काफ़ी बेहतर ब्यूटी ट्रीटमेंट है कंपेयर टू जो भी आपको किसी स्पा में मिलेगा। ब्यूटी ट्रीटमेंट मतलब समझे कि नहीं, अपने चेहरे की सुंदरता को बढ़ाने के लिए जो लोग करते हैं प्रोसेसेस, प्रोसीजर्स, उसे क्या कहते हैं? Beauty treatment. जैसे कोई जो है वो क्या कहते हैं उसको, फेशियल करवाते हैं, ब्लीच करवाते हैं, है ना। कुछ लोग जो है वो इस तरह से जो है फेस मास्क लगाते हैं, राइट। तो इसी तरह का जो है, तो वो कहती है कि किसी भी स्पा में जो आपको ब्यूटी ट्रीटमेंट मिलेगा उससे ये काफ़ी बेहतर है ये। A brave young woman from our group jumped into the few feet of water, saying, एक जो बहादुर युवा लड़की थी हमारे ग्रुप से, वो जो है उस पानी में जो है कूद गई कहते हुए, I will try it, मैं इसे ट्राई करूंगी। Her face was soon mud covered and then she was back in the boat drying her mud mask in the sun. उसका चेहरा जो है जल्दी ही कीचड़ से पूरा कवर हो चुका था और फिर वो वापस बोट पर आ चुकी थी सूरज के रोशनी में अपने मड मास्क को सुखाने के लिए। Like bees to honey, the other women and even one of the men put on mud masks. और जैसे मधुमक्खियां जो हैं वो हनी की तरफ आकर्षित हो जाती हैं, वैसे ही दूसरी औरतें और एक मर्द भी जो है वो मड मास्क लगा रहे थे। A short time later, having washed off their dried masks, most of the women remarked their skin felt tighter and softer. तो कुछ ही देर बाद, थोड़े ही समय के बाद, अपने चेहरे से उन ड्राइड मास्क को जो है धो के हटाने के बाद ज़्यादातर औरतों ने ये कमेंट किया कि उनका स्किन जो है वो ज़्यादा टाइट फील हो रहा था और ज़्यादा जो है मुलायम फील हो रहा था। The youngest woman in our group stood up in the boat and smiled at us saying, जो सबसे युवा महिला थी हमारे ग्रुप में वो जो है बोट में खड़ी हुई और हमारी तरफ जो है मुस्कुराते हुए उसने कहा, Don't I look like a model? क्या मैं मॉडल की तरह नहीं दिख रही हूँ? After this mud mask, I am sure I can compete with any woman in a beauty contest. इस मड मास्क के बाद मैं श्योर हूँ कि मैं किसी भी औरत के साथ जो है compete कर सकती हूँ, मुकाबला कर सकती हूँ ब्यूटी कॉन्टेस्ट में।
Even without the mud mask treatment she is beautiful. Well, बिना मड मास्क ट्रीटमेंट के भी वो ब्यूटीफुल थी और ब्यूटीफुल है। I mumbled to myself, मैंने खुद को ही बुदबुदा के कहा ये बात। So were they telling the truth or just romanticizing about being revived in a natural setting? तो क्या वो लोग जो है सच बोल रहे थे या फिर जो है बस वो जो है रोमांटिसाइज कर रहे थे कि कैसे नेचुरल सेटिंग ने जो है उनके ब्यूटी को रिवाइव कर दिया है, दोबारा से जो है और पुनर्जीवित कर दिया है। ये कौन सोच रहा है? हमारे नैरेटर जो है वो सोच रहा है, है ना, कि क्या ये लोग सच में ऐसा बोल रहे हैं कि मड मास्क लगाने पर उनका स्किन जो है वो टाइट हो गया है और ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है, या फिर वो लोग जो है बस ऐसे ही रोमांटिसाइज कर रहे हैं कि नेचर ने जो है उनके कह सकते हैं कि ब्यूटी को जो है रिवाइव कर दिया है, है ना। I could not tell. Narrator कहता है कि भाई मैं नहीं बता सकता कि वो सच बोल रहे हैं कि वैसे ही जो है कह सकते हैं कि फैंटेसाइज कर रहे हैं, अनरियलिस्टिक जो है क्लेम कर रहे हैं। Actors, beauty queens and models have visited the lagoon to try the natural nutrient-filled mud that seems to tighten the skin. Actor, beauty queens और models जो हैं वो सब इस लगून पर आए हैं इसके नेचुरल न्यूट्रिएंट से भरे हुए कीचड़ को जो है ट्राई करने के लिए, जो कि ऐसा लगता है कि स्किन को टाइट कर देता है। I wish I had a plastic bag to take some of this mud back to Canada. मेरी इच्छा है कि या मैं चाहती थी कि मेरे पास एक प्लास्टिक बैग होता कि मैं इसमें से कुछ मिट्टी जो है, कुछ कीचड़ जो है वो कनाडा लेके जाती। Remarked one woman as she waited for her mask to dry. एक औरत ने जो है ये कमेंट किया जबकि वो अपने मास्क के सूखने का इंतजार कर रही थी। Smiling, I handed her a plastic bag that I had brought with me to carry my bathing suit. मुस्कुराते हुए मैंने उसे एक प्लास्टिक बैग दे दिया जो कि मैं अपने साथ लाया था अपने बेदिंग सूट को कैरी करने के लिए। बेदिंग सूट मतलब नहाने वाला जो होता है कपड़ा। Gratefully she filled it with the black mud. Okay, काफ़ी जो है कृतज्ञता के साथ, मतलब कि हमारे नैरेटर के प्रति जो है थैंकफुलनेस की भावना के साथ उसने वो प्लास्टिक बैग लिया और उसमें जो है उस काले कीचड़ को जो है भर लिया।
How she would get it through Canadian customs, I had no idea. अब वो इस कीचड़ को कैसे कैनेडियन कस्टम्स से होकर ले जाएगी, मुझे कोई आइडिया नहीं था। इनफैक्ट जब भी आप किसी दूसरे देश से आते हैं ना अपने देश में, या अपने देश से आप किसी दूसरे देश जाते हैं, जब भी कभी आप इंटरनेशनल बॉर्डर को क्रॉस करिएगा तो वहाँ पर जो है कस्टम डिपार्टमेंट वाले जो हैं वो बैठे रहते हैं। कस्टम्स वालों का काम है कि देश से बाहर क्या जा रहा है और देश के अंदर क्या आ रहा है, इस पर कड़ी नज़र रखना। तो वो कनाडा की है, तो जब वो कनाडा लौटेगी तो उसे कैनेडियन कस्टम्स से होके पास करना होगा। और नॉर्मली ये कस्टम्स वाले जो होते हैं वो किसी भी दूसरे जगह के इस तरह के बायोलॉजिकल प्रोडक्ट वगैरह को जो है लाने से पहले काफ़ी चेक करते हैं कि कहीं इसमें कोई ऐसा पैथोजन तो नहीं जो बीमारी पैदा कर दे, है ना। तो इसलिए जो है नैरेटर जो है वो मन ही मन सोच रहा है, राइट, कि वो कैसे अब इसको कैनेडियन कस्टम्स को के पास ले जाएगी, कैनेडियन कस्टम्स से होकर कैसे ले जाएगी इस कीचड़ को, वो मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था। And 3 hours after beginning our journey, we were sitting in an open air restaurant on the beach in Barra Vieja. तो लगभग 3 घंटे अपनी जर्नी के शुरू होने के 3 घंटे बाद हम लोग एक ओपन एयर रेस्टोरेंट में बैठे हुए थे बारावेखा के बीच पर। Here where the rushing salt water of the ocean, so here where the rushing salt water of the ocean and the fresh water of the still waters of the lagoon meet. यहाँ जहाँ के समुद्र का जो है नमकीन पानी जो है वो आगे बढ़ता है, है ना, और लगून का जो ताज़ा या मीठा पानी जो है वो दोनों जहाँ पर एक दूसरे से मिलते हैं। We rested comfortably under the restaurant's thatched roof. हम जो है आराम से रेस्टोरेंट के इस छप्पर के नीचे, थैच्ड रूफ के नीचे जो है आराम किया हमने। While lounging on hammocks and chairs drawn up to tables, जबकि हैमक्स पर जो है आराम से लेटे हुए या फिर जो है टेबल चेयर्स जो कि टेबल तक खींच के लाए गए थे उन पर बैठे हुए। हैमक्स जानते हैं ना, एक कपड़े के दो सिरे को जो है दो तरफ बांध देते हैं और इसमें आप आराम से जो है लेट सकते हैं। तो ये लोग जो है, तो जहाँ पर समुद्र का नमकीन पानी जो है वो आगे बढ़ते हुए आता है और लगून के मीठे पानी के साथ जो है मिलता है, वहाँ पर जो है ये लोग उस ओपन रेस्टोरेंट में बैठे हुए हैं। रेस्टोरेंट के थैच्ड, थैच समझते हैं कि नहीं, घास फूस वगैरह से जो रूफ बना होता है, that's called thatched roof. तो उस थैच्ड रूफ के नीचे बैठे हम लोग जो है आराम आराम कर रहे थे, है ना, हैमक्स पर या फिर टेबल के बगल में लगे हुए चेयर्स पर बैठ के। Shortly afterwards, we were served empanadas, sopas, and best of all, pescado a la tela. वो कुछ ज़्यादा ही खतरनाक नाम है। तो थोड़ी देर तक जो है वहाँ पर इंतज़ार करने के बाद, आराम करने के बाद जल्दी ही जो है इन लोगों को सर्व किया गया था एम्पेनाडा, सोपा एंड then सबसे बढ़िया पेस्काडो आला टेला। वेल, ये क्या होता है भाई? Acapulco's special dish, a spicy roasted fish freshly caught from the Tres Palo Lagoon. Acapulco's का जो है ये स्पेशल डिश है, एक बहुत ही मसालेदार रोस्ट किया हुआ मछली जिसे कि ताज़ा ताज़ा जो है ट्रेस पालो लगून से जो है पकड़ा गया हो। It was a fitting way to cap our journey through the Tres Palo Lagoon. तो ट्रेस पालो लगून से होकर जो हमारी यात्रा थी उसका जो है ये बहुत ही उचित जो है अंत था, है ना। Way to cap our journey, तो ढक्कन हम कब लगाते हैं? जब काम पूरा हो जाता है तब ना। तो उसी सेंस में इसका यूज होता है कि जर्नी को खत्म करना, right, cap our journey. Okay, कि ये जो है काफ़ी उचित तरीका था अपनी जर्नी को खत्म करने का ट्रेस पालो लगून से होकर। In the words of one of my accompanying colleagues, मेरे साथ यात्रा कर रहे एक कलीग के शब्दों में, कलीग मतलब सहकर्मी जो साथ में काम करते हैं, It was a relaxed and fulfilling day spent amid the best of what nature has to offer. ये जो है काफ़ी आरामदेह और फुलफिलिंग डे था, पूर्णता का अनुभव करवाने वाला दिन था, जो कि हमने जो है उस बेस्ट जगह पे बिताया जो कि नेचर ऑफर कर सकती है। I hope that the lagoon will not be caught in the boom of the 21st century. मैं आशा करता हूं कि ये लगून भी जो है 21st century के बूम में जो है नहीं फंस जाएगा। यहाँ पर जो है कहने का ये मतलब हुआ कि 21st century में जहाँ पर कि काफ़ी तेज़ ज़िंदगी हो गई है और चेंजेस वगैरह जो है उनका रेट काफ़ी बढ़ गया है, ऐसे में कोई भी अगर नेचर की जगह है तो वहाँ पर बहुत जल्दी ही जो है इंसान जो है वो जमघट लगा लेते हैं और जो नेचर की ब्यूटी है उसे भी हम लोग जो है बिल्कुल चकाचौंध में कहीं ना कहीं बर्बाद कर देते हैं। तो ये यही कहना चाहता है कि अभी जो लगून का ये बिल्कुल प्रिस्टाइन नेचुरल ब्यूटी है, कहीं ये भी जो है 21st century के टूरिज्म बूम में फंस के जो है ख़त्म ना हो जाए, बर्बाद ना हो जाए। So well that's a very interesting like travel experience जो कि हमने अभी पढ़ा। ऑलराइट, एंड I hope कि आपको ये बढ़िया से समझ में भी आ गया हो। Thank you.